मिर्जा खुर्शेत का हाता कलब भी है, कचहरी भी, अखाडा भी, दिन भर जमखट लगा रहता है, महले में अखाडे के लिए कहीं जगह नहीं मिलती थी, मिर्जा ने एक छपपर डलवा कर अखाडा बनवा दिया है, वहां नित्थे 150 लड़ती आज उड़ते हैं, मिर्जा के सामाजिक जीवन का यही केंद्र है, और राजनीतिक आन्दोलन का भी, आए दिन सभाए होती रहती हैं, यहीं स्वेम सेवक टिकते हैं, यहीं उनके प्रोग्राम बद्दे हैं, यहीं से नगर का राजनीतिक संचालन होता है, पिछले जलसे में मालती नगर कांगरेस की सभानेत्री जुनली गई है तब से इस थान की रौनक और भी बढ़ गई गोबर को यहां रहते साल भर हो गया अववा सीधा सीधा ग्रामेडियोवक नहीं है उसने बहुत कुछ दुनिया देख ली और संसार का रंगधंग भी कुछ-कुछ समझने लगा है मूल मेवा अब उसने पहले महीने में तो किवल मजूरी की और आधा पेट खाकर थोड़े से रुप्य बचा लिये फिर वह कचालू और मटर और दही बड़े के खोंचे लगाने लगा इधर ज्यादा लाब देखा तो नौकरी छोड़ दी गर्मियों में शर्बत और बरफ की दुकान भी खोल दी लेंदेन में खरा था इसलिए उसकी साख चम गई जाड़े आए तो उसने शर्बत की दुकान उठा दी और गर्म चाय पिलाने लगा अब उसकी रोजाना आंदनी धाई तीन रुपे से कम नहीं है उसने अंग्रीजी फैशन के बाल कटवा लिये हैं महीन धोती और पंपशू पहनता है एक लाल उनी चादर खरीद ली और पांच सिगरेट का शौकीन हो गया है सभाव में आने जाने से उसे कुछ-कुछ राजनीते ग्यान भी हो चला है राश्ट और वर्ट का अर्थ समझने लगा है सामाजिक रूडियों की प्रतिष्ठा और लोकनिंदा कब है अब उसमें बहुत कम रह गया है आए दिन की पंचायतों ने उसे निसंकोज बना दिया है जिस बात की पीछे वह यहां घर से दूर मोचिपाय पड़ा हुआ है उसी दरह की बल्कि उससे भी कहीं निंदासपत बातें यहां नित्य हुआ करती है और कोई भागता नही फिर वही क्यों इतना डरे और मोचुराय इतने दुनों में उसने एक पैसा भी घर नहीं बेजा वह माता पिता को रुपे पैसे के मामले में इतना चतोर नहीं समझता वे लोग तो रुपे पाते ही आकाश में उड़ने लगेंगे दादा को धुरंद गया करने की और अम्म को सूद पर रुपे उधार देता है इस दस ग्यारा महीने में ही उसने अपनी महनत और किफायत और पुरशात से अपना स्थान बना लिया है और अब जुनिया को यहीं लाकर रखने की बात सोच रहा है तीसरे पैर का समय है वह सड़क के नल पर नहा कर आया है और शाम के ल कुछा क्या होक महसरकार मिर्जा ने खड़े खड़े कहा तुम्हारे पास कुछ रुपे हो तो दे दो आज तीन दिन से बोतल खाली पड़ी हुई है जी बहुत बेचैन हो रहा है गोबर ने इसके पहले भी दो तीन बार मिर्जा जी को रुपे दिये थे पर अब तक वसू रुपे न दूँगा या मेरे पास रुपे नहीं है शराप की निंदा करने लगा आप इसे छोड़ क्यों नहीं देते सरकार क्या इसके पीने से कुछ फायदा होता है मिर्जा जी ने कोठरी के अंदर आकर खाट पर बैठते हुए कहा तुम समझते हो मैं छोड़ना नहीं चाता और शौक से पीता हूँ मैं इसके बगएर जिंदा नहीं रह सकता तुम अपने रुपियों के लिए न डरो मैं एक एक कौड़ी अदा कर दूँगा गोबर अविचलित रहा मैं सच कहता हूं मालिक मेरे पास इस समय रुपे होते तो आपसे इंकार करता दो रुपे भ मन लल्चा उठा मगर बात कैसे बदले बोला यह आप क्या कहते हैं मालिक रुपे होते तो आपको दे देता अंगोठी की कौन बात थी मिर्जा ने अपने स्वर में बड़ा दीन आगरह भर कर कहा मैं फिर तुम से कभी न मांगूगा गोबर उच्छे खड़ा नहीं हुआ इस शराब की बदलत मैंने लाखों की हैसियत बिगार दी और विकारी हो गया अब मुझे भी जित पड़ गई है कि चाहे भीख ही मांगनी पड़े इसे छोडूंगा नहीं जब गोबर ने अब की बार इंकार किया तो मिर्जा सहाब निराश होकर चले गए शहर में उनके जारों लटके मालूम थे जिनसे वह समय समय पर रूप्यों के धेर लगा देते थे पर पैसे की उनके निगाह में कोई कदर न थी उनके हाथ में रूपे जैसे काटते थे किसी न किसी बहाने उड़ा कर ही उनका चित शान्त होता था गोबर आलू चीलने लगा साल भर के अं असानी से पांच रूपया मिल सकता है गोबर लगबख साल भर से उसमें रहता है लेकिन मिर्जा ने न कभी किराया मागा ना उसने दिया उन्हें शायत ख्याल भी न था कि इस कोठरी का कुछ किराया भी मिल सकता है थोड़ी देर में एक एकके वाला रूपय मांगने आया अलादीन नाम था, सिर्ख घुटा हुआ, खिचरी दाढ़ी, उसकी लड़की विदा हो रही थी, पांच रुपे की उसे जरूरत थी, गोबर ने उसे एक आना रुपया सूद पर दे दिये। अलादीन ने धन्यवाद दिते हुए कहा, भाईया, अब बाल बच्चों को बुला लो, कब तक हाँचे ठोकते रहोगे। गोबर ने शहर के खर्च का रोना रोया, थोड़ी आमदनी में ग्रहस्ती कैसे चलेगी। अलादीन बीडी जलाता हुआ बोला, खर्च अल्ला देगा भाईया, सोचो कितना आराम मिलेगा। मैं तो कहता हूँ, जितना तुम अकेले खर्च करते हो, उसी में ग्रहस्ती चल जाएगी। औरत की हाथ में बड़ी परक्कत होती है, खुदा कसम जब मैं अकेला यहां रहता था, तो चाहे कितना ही कमाऊ, खापी सब बराबर, बीडी तमागों खोबी पैसा न रहता था, उस पर हैरानी, ठकिमान दे आओ, तो घोडे को खिलाओ और टहलाओ, फिर नानबाई की दु जब जान खपा कर भी आराम न मिले, तो जिन्दगी ही गारत हो गई, मैं तो कहता हूँ, तुम्हारी कमाई बढ़ जाएगी भाया, जितनी देर में आलू और मटर उबालते हो, उतनी देर में दो-चार प्याले चाय बेच लोगे, अब चाय बारह हो मास चलती है, रात को ल जाती, मगर याद आया कि होली आ रही है, इसलिए होली का समान भी लेता चले, क्रिपर लोगों में उच्छों पर दिल खोल कर खर्च करने की जो एक प्रवृत्ती होती है, वह उसमें भी सजग हो गई, आखिर उसी दिन के लिए तो कोड़ी-कोड़ी जोड रहा था, वह मा पहनों और जुनिया सब के लिए एक एक जोड़ी साड़ी ले जाएगा, होरी के लिए एक धोती और एक चादर, सोना के लिए तेल की शीशी ले जाएगा और एक जोड़ा चपल, रूपा के लिए एक जपानी गुडिया और जुनिया के लिए एक पिटारी, जिसमें तेल, सिंदूर और आईना होगा बच्चे के लिए टोप और फ्राउक जो बाजार में बना बनाया मिलता है उसने रुपिय निकाले और बाजार चला दोपहर तक सारी चीजें आ गई बिस्तर भी बंधा गया महलेवालों को खबर हो गई गोबर घर जा रहा है कई मर्द और तें उसे विदा करने आए गोबर ने उन्हें अपना घर सौपते हुए कहा तुम ही लोगों पर छोड़े जाता हूँ भगवान ने चाहा तो होली के दूसरे दिन लोटूँगा एक युबदी ने मुस्कुरा कर कहा महरिया को बिना लिये ना आना नहीं घर में न घुसने पाओगे दूसरी प्रोढ़ा ने शिक्षा दी हाँ और क्या बहुत दिनों तक चूला फूंक चुके ठिकाने से रोटी तो मिलेगी गोबर ने सब को राम राम किया हिंदू भी थे, मुसल्मान भी थे सभी में मित्रभाव था सब एक दूसरे के दुखदर्द के साथ ही थे रोजा रखने वाले रोजा रखते थे एकादशी रखने वाले एकादशी कभी-कभी विनोध भाव से एक दूसरे पर छीते भी उड़ा लेते थे गोबर अलादीन की नमास को उठा बैठी कहता अलादिन पीपल की नीचे स्तापित सैकडो छोटे बड़े शिवलिंगों को बठखरे बनाता लेकिन सामप्रदाइक दुएश का नाम भी न था गोबर घर जा रहा है, सब उसे हसी कुशी विदा करना चाहते हैं इतने में भूरे एकका लेकर आ गया अवी दिन भर का धावा मार कर आया था खबर मिली गोबर जा रहा है, वैसी ही एकका इधर फेर दिया घोडे ने आपत्ती की, उसे कई जापुक लगाए गोबर ने एकके पर समान रखा, एकका बढ़ा पहुचाने वाली गली के मोर तक पहुचाने आये तब गोबर ने सबको राम राम किया और एकके पर बैड़ गया सड़क पर एकका सर पर दोड़ा जा रहा था गोबर घर जाने की खुशी में मस्त था भूरे उसे घर पहुचाने की खुशी में मस्त था और घोड़ा था पानीदार, उड़ा चला जा रहा था बात की बात में स्टेशन आ गया गोबर ने प्रसंद होकर एक रुपया कमर से निकाल कर भूरे की तरफ बढ़ा कर कहा लो घरवालों के लिए मिठाई लिते जाना भूरे ने कृतक गिता भरे तिरसकार से उसकी ओर देखा तो मुझे गैर समझते हो भईया एक दिन जड़ा एक के पर बैट गए तो मैं तुमसे इनाम लूँगा जहां तुम्हारा पसीना गिरे वहाँ खून गिराने को तयार हूँ इतना छोटा दिल नहीं पाया है और ले भी लूँ तो घरवाली मुझे जीता न छोड़ेगी गोबर ने फिर कुछ न कहा लजित होकर अपना अजबाब उतारा और टिकेट लेने चल दिया